Hello friends, welcome to my channel Doctor Priyanka's kitchen. आज मैं gujhiya बनाने जा रही हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं। Gujhiya बनाने के लिए सबसे पहले हम gujhiya का डो तैयार कर लेंगे। उसके लिए हम यहाँ पर एक कटोरी मैदा ले रहे हैं, लगभग 200 ग्राम है। उसमें हम यहाँ पर घी इस्तेमाल करेंगे जो कि हमने मेल्ट किया हुआ है। आप चाहें तो कोई कुकिंग ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे हम मैदे को मोयन देंगे। मोयन के लिए लगभग 2 से 3 मिनट तक हमें मैदे को रब करना रहेगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। मोयन अच्छी तरह हुआ है कि नहीं, इसकी पहचान के लिए हमें ये देखना है कि ये बहुत अच्छी तरह से बाइंड हो जाए। मोयन अच्छी तरह से हो गया है, तो अब हम इसमें हल्का हल्का गुनगुना पानी लेकर इसको गूँथ लेंगे। डो बनाने के लिए हमें एक साथ ही पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, बल्कि थोड़ा-थोड़ा पानी का छींटा लगाते हुए हमें डो बनाना है। डो बिल्कुल अच्छी तरह से ये देखिए बनकर तैयार हो गया है। डो को हमें ना ही बहुत सख्त बनाना रहता है, ना ही बहुत नरम। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से गुथ चुका है ये। अब हम इसे एक बॉल में रख कर लगभग 20 से 25 मिनट के लिए ढककर सेट होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक में हमारा डो सेट होगा उतनी देर में हम gujhiya की स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। स्टफिंग के लिए हम एक मिक्सिंग बोल ले लेंगे। उसमें सबसे पहले बूरा मिलाएंगे। बूरा मतलब पिसी चीनी एक कटोरी। अब हम गैस पर एक कढ़ाई गरम कर लेंगे। उसमें लगभग 2 चम्मच घी डालेंगे। घी गरम हो जाने पर हम इसमें लगभग 50 ग्राम यानी कि आधी कटोरी सूजी डालकर उसको भूनेंगे। हमें सूजी को तब तक भूनना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन कलर की ना हो जाए। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। सूजी में कलर आना स्टार्ट हो गया है, लगभग 1 मिनट हो गया है मुझे इस समय भूनते हुए। सूजी भुन गई है, ये देखिए गोल्डन ब्राउन कलर की हो गई है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और चूँकि कढ़ाई अभी हमारी गर्म है तो हम लगभग हाफ मिनट तक सूजी को इसी तरह से मिक्स करते रहेंगे। अब हम सूजी को भी बूरे के साथ मिक्स कर देंगे।
अब उसी कढ़ाई में वापस हम एक चम्मच घी लेंगे। घी गरम हो गया है। अब इसमें हम ग्राइंड किया हुआ बादाम ऐड करेंगे, दो बड़े चम्मच, और काजू भी ग्राइंड किया हुआ दो बड़े चम्मच ऐड कर देंगे। इन्हें भी लगभग हाफ मिनट तक भूनेंगे। इनको भूनने का रीज़न सिर्फ इतना है ताकि इनमें एक सौंधापन आ जाए। और दूसरी चीज़, काजू और बादाम को हमने इसलिए ग्राइंड किया है क्योंकि अगर हम इनको थोड़ा सा बड़ा टुकड़ा इनका रहेगा तो जो gujhiya हम बनाएंगे वो फट सकता है। ये भुन गया है। अब इन्हें भी हम मिक्सिंग बोल में पलट देंगे। अब उसी कढ़ाई में हम नारियल के बुरादे को भून लेंगे। इसमें हम घी का इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि नारियल अपने आप में ही बहुत ऑयली होता है, तो घी की ज़रूरत नहीं है। इसे भी लगभग हम हाफ मिनट तक भूनेंगे और मिक्सिंग बोल में पलट लेंगे। अब कढ़ाई को वापस गरम करके इसमें हम डेढ़ सौ ग्राम यानी कि एक सौ पचास ग्राम मावा लेंगे। मावा जिसे हम खोया भी बुलाते हैं, स्क्रम्बल करके उसको हम डाल देंगे और इसको मेल्ट होने तक भूनेंगे। अगर आप खोया या मावा बनाने की recipe देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। खोया अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है। अब हम इसे भी मिक्सिंग बोल में पलट लेंगे। यहाँ पर हमने लगभग दो बड़े चम्मच किशमिश ले रखा है और एक बड़ा चम्मच चिरौंजी है। फ्रेंड्स, ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग प्लस माइनस कर सकते हैं। हमने यहाँ पर एक एवरेज सब कुछ आपको बता दिया है, उसको भी मिक्सिंग बाउल में ऐड कर दिया। अब हम यहाँ पर लगभग सात से आठ हरी इलायची लेंगे, उसको छील देंगे और उसके बीजों को पीस लेंगे। यहाँ पर हमने ये देखिए कूट रखा है, इसे भी हम मिक्सिंग बोल में पलट लेंगे। यहाँ पर हमने ये जायफल ले रखा है, इसे भी लगभग एक पिंच तक हम ग्रेट कर लेंगे डायरेक्ट ही। अब हम इस मिक्सचर को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे आइटम्स एक दूसरे में अच्छी तरह से बाइंड हो जाएं। स्टफिंग तैयार हो गई है। अब एक प्लेट में थोड़ा सा सूखा मैदा रख लेंगे।
मैदे का जो डो था वो भी बनकर रेडी हो गया है, ये अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब इसे हम हल्का सा मसल लेंगे लगभग आधे मिनट तक, ताकि ये अच्छी तरह से वापस से सॉफ्ट हो जाए। डो रेडी हो गया है। अब हम एक बोल लेंगे, उसमें एक चम्मच मैदा यानी कि ऑल पर्पज़ फ्लोर डालेंगे और उसमें थोड़ा-थोड़ा से एक दो चम्मच करके पानी डालकर इसका लिक्विड तैयार करेंगे। ये मैदे का घोल हम इसलिए तैयार कर रहे हैं ताकि जब हम gujhiya में स्टफ़ भर दें उसके बाद उसका मुंह खुलने ना पाए तो उसको ये चिपकाने का काम करेगा। घोल रेडी हो गया है। अब हम एक स्वैब ले लेंगे ताकि उसकी सहायता से हम gujhiya को चिपका सकें। आप चाहें तो किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम डो की सारी लोइयां बनाकर रख लेंगे। लोइयों का साइज़ थोड़ा सा छोटा ही रखेंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, क्योंकि gujhiya की लेयर जितनी पतली होती है उतनी ही वो क्रिस्पी और अच्छी बनती है। अब लोइयों को हम ढक देंगे ताकि वो सूख ना जाए और एक लोई लेकर उसको हम बेल लेंगे। बेलने के लिए आप चाहें तो ऑयल की भी हेल्प ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ सूखे मैदे से gujhiya बना रही हूँ। इसे हम रोल कर लेंगे। अपने gujhiya की शेप, जो हमारे पास gujhiya का फ्रेम होता है उससे थोड़े बड़े साइज़ का हमें बेल लेना है। ये बन गया है। अब हम इसे gujhiya फ्रेम के ऊपर रख लेंगे। इस तरह से फ्रेम के ऊपर फैला लेंगे ताकि इनका किनारा gujhiya फ्रेम से थोड़ा बाहर लटका रहे और इसके सेंटर में हम स्टफिंग को रख देंगे। हमें स्टफ़ को रखते वक्त ये ध्यान रखना होगा कि मसाला ज़रा भी बाहर ना जाए, क्योंकि मसाला अगर इसके बॉर्डर पर चला गया तो gujhiya पकाते वक्त उसके फटने का चांस रहता है और सारी स्टफिंग बाहर बह के पूरे तेल में फैल जाएगी। अब जो हमने मैदे का घोल बनाया था उसे चारों तरफ बॉर्डर पे हम लगा देंगे। अब gujhiya के फ्रेम को बहुत ही सावधानी के साथ बंद करेंगे। अब बॉर्डर को थोड़ा-थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि एक्स्ट्रा जो आटा है वो कट जाए और उसे हम उंगलियों से हटा देंगे।
ये देखिए gujhiya कितनी अच्छी तरह से बन गई है और प्रेस करने की वजह से gujhiya फ्रेम पर जो डिज़ाइन थी वो भी इसके बॉर्डर पर आ गई है और ये बहुत अच्छी तरह से चिपक गया है। इसी तरह से हम सारी gujhiya बनाकर तैयार कर लेंगे और gujhiya के किनारों से निकला हुआ जो आटा है वो सारा हम एक जगह कलेक्ट करते जाएंगे, उससे हम वापस gujhiya के लिए लोइयाँ बना लेंगे। हमारी सारी gujhiya बनकर तैयार हो गई हैं। अब हम इन्हें तलने के लिए एक कढ़ाई गरम करेंगे और उसमें कोई भी कुकिंग ऑयल या फिर घी गरम कर लेंगे। हमारा ये ऑयल गरम हो गया है या नहीं ये चेक करने के लिए हम इसमें एक gujhiya डालकर चेक कर लेंगे। ये देखिए gujhiya फ्लोट करने लगी, इसका मतलब ऑयल गरम हो गया है। तो अब हम धीरे-धीरे कर कर चार पांच gujhiya डाल देंगे ताकि वो आसानी से हमें पलटते बने। Gujhiya को दोनों तरफ से पलट कर पकाएंगे और इन्हें बहुत डार्क कलर तक नहीं पकाते बल्कि हल्का गोल्डन होने तक ही पकाते हैं। और देखिए ये लेयर कितनी पतली है और बहुत ही फास्ट पक रही है। इसमें छो-, छोटे-छोटे आपको बबल्स दिखाई दे रहे होंगे। और जब आपकी gujhiya बहुत मोटी लेयर वाली बनती है तो वो बिल्कुल प्लेन बनती है। अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लगी हो तो आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा, उसे लाइक करिएगा और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Gujhiya बन गई है। अब हम इन्हें एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे ताकि इनका एक्स्ट्रा घी निकल जाए। हमारी gujhiya बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। वीडियो देखने के लिए thank you friends.